नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशीष और आप देख रहे हैं Learn Well चैनल। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही कमाल की है। अगर आप टैली चलाते हैं तो ये आपको पता ही होना चाहिए, आज की ट्रिक ऐसी है। आप अगर टैली चलाते हैं तो आपको पता ही होना चाहिए, क्योंकि इससे हमारे बहुत सारे प्रॉब्लम्स जो है चुटकियों में सॉल्व हो जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग चलते हैं टैली के कैलकुलेटर में। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, आप कैलकुलेशन वगैरह जो भी है जैसा है आप कर ही सकते हैं। यहाँ पे प्लस माइनस जोड़ घटाने जो भी है सारी चीज़ें कर सकते हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि हमारा टैली SQL क्वेरी भी सपोर्ट करता है? तो आप SQL क्वेरी के थ्रू इसमें कुछ reports इसकी ऐसी जो है निकाल सकते हैं जो आपके बहुत ही काम की हो जाती है। तो जैसे मैं अगर बात करूँ तो SQL क्वेरी आपको स्टार्ट करने के लिए आपको सबसे पहले लिखना पड़ता है सिलेक्ट। तो हम लोग भी लिखते हैं सिलेक्ट। सिलेक्ट लिखने के बाद में आपको ज़्यादातर लोगों को मालूम होगा कि स्टार से हम लोग सभी इंफॉर्मेशन गैदर कर सकते हैं, सभी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। तो आपको कहीं भी कुछ भी अगर चीज़ें यहीं बस नहीं बाकी जगह भी अगर आप स्टार लगाते हैं तो स्टार से मतलब सभी चीज़ें आपको कलेक्ट करके मिल जाती हैं। तो सेलेक्ट स्टार लगाते हैं और हम सभी चीज़ें किससे ले रहे हैं, आपको लिखना है फ्रॉम सेलेक्ट स्टार फ्रॉम, सभी चीज़ें किससे ले रहे हैं, फ्रॉम लेजर। तो यहाँ पे सेलेक्ट स्टार फ्रॉम लेजर आप कर दीजिए, तो यानी कि आपको यहाँ पे सभी चीज़ें लेजर्स वाली आपके फ्रंट पेज पे शो हो जाएंगी टैली के। आप उसको एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं, आप उसका बाकी डिटेल्स जो चाहें वो फिल्टर भी कर सकते हैं यहाँ पे लिख के। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे 352 हमारे कुछ यहाँ पे लिख के आ रहे हैं। तो इसमें आपको सारी चीज़ें हैं, जैसे यहाँ पे हेडिंग के रूप में आपको जो जो चीज़ें दिख रही हैं ये तो है ही, और यहाँ सारी चीज़ें आपको साथ में इंफॉर्मेशन के साथ में आपको मिल जाती हैं। और इससे tdl में भी आपको एक बहुत ही अच्छी खासी हेल्प मिल जाएगी, क्योंकि हम लोग जो भी tdl में यूज करते हैं डॉलर के साथ में उसकी इंफॉर्मेशन लेने के लिए सेट एज करके, आपने बहुत सारे मेरे tdl में भी देखा होगा पिछले वाले में सेट एज करके लिखा रहता है। तो वो, वो सेट एज आप जो डॉलर के साथ में यूज करते हैं ये सारे आपके हेडिंग में यहाँ पे नाम वो लिख के आ रहे हैं। तो आप यहाँ से इंफॉर्मेशन लेके उस तरीके का आप tdl भी क्रिएट कर सकते हैं। अब इसको आप चाहे एक्सपोर्ट कर लीजिए या मेल कर दीजिए, जो भी है आपके सामने जो जो बटन्स यहाँ पे दिख रही हैं आप सभी को यूज कर सकते हैं। सेम ऐसे ही दोस्तों, अगर आप सेलेक्ट फ्रॉम लेजर के बजाय स्टॉक आइटम से डिटेल्स लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पे स्टॉक आइटम लिख दीजिए और आपको हर बार एंटर प्रेस करना है लिखने के बाद में। तो जैसे ही आप एंटर प्रेस करते हैं हमारा स्टॉक आइटम का पूरा डिटेल यहाँ पे आपके सामने फिल्टर होके नज़र आ जाता है। सेम ऐसे ही आप बाकी भी चीज़ें यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे आपको यूनिट चेक करनी है तो ये हमारा यूनिट का डिटेल आ गया। आपको ऐसे ही कॉस्ट कैटेगरी चेक करनी है तो आप कॉस्ट कैटेगरी या और भी चीज़ें हैं आप उसको भी चेक कर सकते हैं। जैसे हमें कॉस्ट सेंटर का डिटेल लेना है तो यहाँ पे आपको लिखना है cost, C E N T R E S, cost centres लिखना है आपको इतना, और इंटर कर दीजिए। आपका कॉस्ट सेंटर अगर इनेबल होगा, उसमें कुछ डिटेल वगैरह आपके टैली में डले होंगे तो आपको यहाँ पे कॉस्ट सेंटर का भी डिटेल इस तरीके से आपको दिखने लग जाएगा। तो ये तो बात हो गई दोस्तों हमारे सभी डिटेल्स लेने की। अब अगर आपको पर्टिकुलर लेज़र में से एक कोई सा भी डिटेल लेना है, मान लीजिए अभी जैसे ये मैंने लेज़र का डिटेल यहाँ पे उठा लिया तो हमारा सारा का सारा लेज़र का डिटेल आ जाता है एक ही जगह में। लेकिन अगर क्या करना है कि हमें कुछ ही फील्ड्स वहाँ से उठानी है, हमें लेज़र से कुछ ही फील्ड उठाने हैं, कुछ ही डिटेल उठाने हैं। जैसे यहाँ पे हमें सिर्फ नाम बस चाहिए या जी यू I D बस चाहिए लेज़र का, या ईमेल आईडी बस चाहिए कि हमारे इसमें ईमेल आईडी किस कितना कितना डला हुआ है। अगर कोई एक नाम उठाना है या पेरेंट ही उठाना है कि हमारे ग्रुप कितने हैं यहाँ पे, तो आप पेरेंट का डिटेल भी उठा सकते हैं। तो हमें करना क्या होगा, सेलेक्ट, अभी तक जो हम लोग स्टार लिख रहे थे अब उसकी जगह में हमें ये डॉलर के साथ में जो आपको हेडिंग नेम दिख रही है ये हेडिंग नेम देना है। तो dollar parent, P A dollar parent from ledger, और इंटर करते हैं तो अभी आप देख सकते हैं कि हमारे ये पेरेंट वाले नेम जो है वो आ चुके हैं। ऐसे ही सेम आप केवल लेजर नेम अगर आपको रखने हैं तो आप सिर्फ यहाँ पे लेजर नेम के लिए डॉलर नेम लिखेंगे और आप इंटर कर देंगे तो आपके ये लेजर नेम से यहाँ पे दिखने लगेंगे। तो आपके जितने भी लेजर नेम्स क्रिएटेड हैं वो सारे के सारे आपको दिखने लगेंगे। सेम ऐसे ही आप स्टॉक आइटम से अगर कोई इन्फॉर्मेशन आपको निकालनी है, कुछ भी निकालना है तो आप इस तरीके से इन्फॉर्मेशन निकाल सकते हैं। अब ये तो हो गई एक चीज़ की बात। अगर आपको सिर्फ नेम या डेप्टर्स नेम ही फ़िल्टर करके निकालने हैं तो इस तरीके से आ जाता है। अब मान लेते हैं कि अपने को नेम भी निकालना है और उसकी क्लोजिंग बैलेंस भी निकालनी है या ओपनिंग बैलेंस भी निकालनी है, तो आपको यहाँ पे कॉमा लगाना है। उसके बाद फिर आपको डॉलर के साथ में ओपनिंग बैलेंस लिख देना है। तो यहाँ पे हम लोग दो चीज़ें ले रहे हैं, select name and opening balance from ledger. आप इंटर कर दीजिए, यहाँ पे हमारा नाम के साथ में ओपनिंग बैलेंस भी निकल के आ जाएगा। अब आप चाहते हैं कि हमारा ग्रुप भी साथ में आए कि कौन सा किस ग्रुप का है वो भी पता चलता रहे, तो आप यहाँ पे ग्रुप भी ऐड कर सकते हैं। डॉलर के साथ में आप पेरेंट लिखेंगे तो आपका साथ में नेम, पेरेंट और ओपनिंग बैलेंस, ये तीनों चीज़ आपके साथ में दिखेगी। अब आप इसको चाहें तो आप टैली इसमें एक्सेल में एक्सपोर्ट कर लीजिए, किसी भी चीज़ में उसका आप डिटेल ले सकते हैं। कुछ बैलेंसेज हमारे जो ओपनिंग बैलेंसेज हैं, कुछ ज़ीरो है, कुछ में अमाउंट है, या आपको ओपनिंग बैलेंसेस के अलावा भी आपको क्लोजिंग भी साथ में चाहिए कि चलो ठीक है भाई हमारा ओपनिंग बैलेंस ये है, क्लोजिंग बैलेंस भी आए। तो क्लोजिंग बैलेंस के लिए तो अभी जैसे सेम मेथड से हम लोग यहाँ पे कॉमा लगा के डॉलर के साथ में क्लोजिंग बैलेंस लिख देंगे, तो क्लोजिंग बैलेंस भी हमारा साथ में निकल जाएगा। अब इसमें अगर आपको कौन सा डेबिट है कौन सा क्रेडिट है उस तरीके से चाहिए कि हमारे डेबिट वाले सामने निकल के आए, क्रेडिट वाले ना निकले, तो यहाँ हमें लास्ट में लिखना होगा वेयर, मतलब आपका ये सारा डिटेल तो निकल के आ गया है, जहाँ पे वेयर आपको डॉलर के साथ में लिखना है, तो यहाँ डबल डॉलर यूज करेंगे और लिखेंगे is debit, is D R करके लिखेंगे। उसका कॉलन का चिन्ह आपको देना है, कॉलन लगाना है। और अब जैसे हमें क्लोजिंग बैलेंस का डेबिट किसका किसका क्लोजिंग बैलेंस वाला डेबिट है वो निकालना है, तो colon is double dollar is D R colon dollar के साथ में क्लोजिंग बैलेंस लिखेंगे और इंटर प्रेस कर देंगे। तो अभी आपके सामने जो भी रिजल्ट निकल के आएगा उसमें आपके जो जो डेबिट में क्लोजिंग बैलेंसेज हैं वो आपको दिखेंगे यहाँ पे। अब सेम ऐसे ही अगर आपको क्रेडिट वाले चाहिए तो क्रेडिट वाले के लिए क्या करना है, हमें इज डेबिट के पहले नॉट लगा देना है, वेयर नॉट इज डेबिट कर देना है, not is debit closing balance. तो अभी आप देख सकते हैं हमारे डेबिट वाले क्लोजिंग बैलेंसेस जो थे वो हट गए, सिर्फ अभी हमारे क्रेडिट वाले क्लोजिंग बैलेंसेस ही हमें दिख रहे हैं। सेम ऐसे ही आप ओपनिंग बैलेंस के लिए भी कर सकते हैं। यहाँ पे लास्ट में आपका क्लोजिंग बैलेंस की जगह में आप ओपनिंग बैलेंस कर सकते हैं। तो आपका इस तरीके से डिटेल आप निकाल सकते हैं फिल्टर करके। तो दोस्तों इस तरीके से हम लोग टैली की इंफॉर्मेशन निकाल सकते हैं, उसका यूज कर सकते हैं। और भी इसके अलावा भी और बहुत सारे मेथड्स हैं जो इसके थ्रू आप इसका टैली से डिटेल्स आपकी रिपोर्टिंग वगैरह निकाल सकते हैं। तो आपको कुछ नहीं करना है, सीधा मेरे वेबसाइट में चले जाना है W W W dot learnwells dot com पे। आपको यहाँ पे सारे इन्फॉर्मेशन सभी कुछ और भी बहुत सारे मेथड्स आपको यहाँ पे दिख जाएंगे। तो मैं इसका लिंक भी आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से भी जा सकते हैं। तो दोस्तों कैसी लगी यह वीडियो आप ज़रूर बताइए। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिए और चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके ज़रूर रखिए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।